प्रिधान मंत्री नरींद्र मोधी ने गुजरात विधान सभाचनाव 2022 के दूसरे चरण में मद्दान किया PM मोधी ने एहमताबाद के रानिप में मौजूद निशान पब्लिक स्कूल में अपना वोट डाला रास्ते में यहां उन्होंने लोगों का अभिवादन भी स्विकार किया PM मोधी करीब 200 मीटर पैदल चले और मद्दान केंद्र तक पहुँचे फिर PM मोधी आम जनता की तरह लाइन में लगकर वोट डालने पहुचे वोट डालने से पहले PM मोधी ने ट्वीट कर गुजरात वासियों और देश की अलग-अलग जगहों पर हो रहे उपचुनाओं में वोट डालने की अपील भी की बता दें कि प्रधान मंत्रे नरेंद्र मोधी रविवार को ही गुजरात पहुच गए थे वो एहमडाबाद के एयरपोर्ट से सीधे मा हीराबाद से मिलने गांधी नगर पहुचे मा के पैर छुए उनका अश्रवाद लिया और फिर साथ में बैठ कर चाय भी पी इसे पहले अगस्त और जून में भी PM मोधी मा से मिलने आये थे मैं फिर आधे घंटे की मा से मिलाकात के बाद PM मोधी पाड़े ओफिस कमलम निकल गए और फिर सुबह उन्होंने आम जनिता की तरह वोट डाला ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया अहेड